पहले क्यूशन के साथ, पहले क्यूशन हुआ रहा है कि यह दिक किसी आयत की परतेग बुजा को 20% बढ़ा दिया जाता है, तो उसके चेतर बल में कितना परिवर्तन होगा यह आपको बताना है, पहले का राइट आंसर बता दीजिए सर कौन देगा, और इस पे पहला टेस्ट सर जी, तो लाइव आएट सारे कर देना राम से, क्यों काफी महनत के बाद में कुछ सही हुआ है, चले सर पहले का राइट आंसर कौन देगा सर, शुरूती भाटी थोड़ा सच है कि जे सर, चेतन जी आपका बिल्कुल सही है, मोटी राम जी, मोटी राम जी मुकेश, जी सर अमर, ओके सर, तुछे राइट आंसर है, जो मालीश हो जाएगा सही उतर है, बिल्कुल सी है, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ओके, चले, दो नमर देखिए, कि पांस संक्यां का उस्त है, वो 27 है, यदि एक संक्या निकाल दी जाए, तो उस्त 25 हो जाता है, तो निकाले संक्या आपको बतानी है, ठीक है, पहले पांस संक्या है, जिनका उस्त 27 हो जाता है, एक संक्या, कोई भी एक संक्या निकालते है, तो जो पीछे चार संक्या बज़ती है, उनका उस्त 25 रह जाता है, तो निकाले की संक्या बतानी है, फटाबड बता दीजे, कौन बताएगा गजूएल यहाओएल झीज़ यहाओएल आर एम यहाओएल झीज़ झीज़ जी जी मोतिराम जी हीन अप्टेल हो किसा जी बिल्कुल बिल्कुल सही उत्रा रहा है पर चलिए जिसका राइट आंसर है 35 हो जाएगा डी अमरा सही उत्रा है इसका जी हरी सिंग जी सुनीद भी समय हो कि वैरी गुड चलिए कि उसन नमर तीन देखिए तीन है कि दो संक्या है एक तीसीरी संक्या से करम से 20% और 50% अधिक है तिन दोनों संक्याओं का अनुपात है वो आप लोगों को बताना है कि कितना अनुपात है जी सर तीन का राइट आंसर राम से कर लेजी मैथ के दिलेजर करता है जी सर मोहित नमनीत जी सर मोहित जी नवीन कुमार जी बिलकुष या रस्वीर आपका भी सी ओके सर जी चार अनुपात पांच हो जाएगा जी बिलकुष या जी मैरा राइट आंसर हो जाएगा चलिए चार नमर क्योष देखिए चार रहे जी संक्या का 20 परतिसद एक सो बीस हो तो संक्या का 120 परतिसद कितना होगा दिपक जी, हरी सिंग जी, सुरूती, सुभम, जी एन, सारन, संजेव, मोत्ती, राम जी, सोरग जी बिलकुल सबका सी एतनों, चोधरी जी आपका भी बिलकुल सी आ रहे है चलिए साथ च्यार का बता दीजी, ये दिख सी संक्या का 20 परतिसद है, अगर 120 है, तो उसी संक्या का 120 परतिसद कितना होगा ये आपको बताना है च्यार का राइट आंसर कौन देगा सा बिलकुल इजी सा क्योंचन नवीन कुमार, जी बिलकुल बेरी गुड डेव गुपता जी, सुनिल जी, गोतम, ननलाल जी, बिलकुल इसका 720 हो जाएगा, राइट आंसर है, उमारा D हो जाएगा इसका, जी, बिलकुल सही है, 720 राइट आंसर है, सुनिल जी से बेज़ेंगे, चेतन जी आपका विसी है, चलिए पांस नमर देखिए, ये देख 16 व जी से एकी मासी काई, उनकी ओस्त आएगा 120 परतिसत है, तो उसकी मासी काई बतानी है, इसकी मासी काई बतानी है, और कुल मासी काई जो है, वो है 8800 रुपे, ठीक है, अब उनकी ओस्त निकाल लीजी, और उनकी ओस्त जीतन है, उसका एकी जो आएगा 120 परतिसत है, तो उसक मासी काई बतानी है जियन सारन जी बिलकुल सर जी छे पांच का राइटान सरजी शर अमराद जी वेरी गुड सर बिलकुल सही है नमीन कुमार जबर्दस पीड आप लोगों की वेरी गुड परदीव यादो जी जी सर बिलकुल बलवीर कुशाल प्रजापत मेंदर सिंग जी दुवानी सिंग जी रोके चलिए पांच का राइटान से रहा हो जाएगा छे हाजार साथ रुपए भी हमारा सही उत्र है किसी दनराशी के चार परती वर्ष की दर्ष से दो वर्ष का साधान और चक्रती व्याज का जो अंतर है वो है एक रुपए तो राशी ग्याद करनी है है मैंदर जी जी से बिल्कु सी था है अमरा आप जी हरी सिंग चली च यह हो आए हो indeed जी रस्वीर मीना जी राजा समार्ट वेरी गुड आपका भी सी आरेस है अजय सिंग जी जी रोके विक्रम जी अमरा राम जी जी रोके तो छे का अमारा से यूतर है वह हो जाएगा 625 रुपे जी बिल्कुल जी इसका राइटांसर है चलिए क्यूसर नमर साथ देखिए साथ है कि किसी गड़ी का सुची मूल्य जो है वो 160 रुपे है एक गरा किसी दो कर्मिक कटोतियों पर 142.40 रुपे में खरीता है पहली कटोति है वो है 10 परतिसत आपको बताना है कि इसकी दूसरी कटोति कितने पर करती है एक 10 परतिसत की दूसरी आपको बताना है गड़ी का जो मुल्य था 160 रुपे था और खरीदा तब इसका मुल्य हो गया थे 122 रुपे 40 पैसे म सा हनुआमार जी थोड़ा से चाहीजिया आपनी जल्दी कर दी प्रदीप जी आपको बिल्कुल सही है देव जी और बलवी दोनों चाहीजिये कहिए ना गहिए थोड़ा से मिश्टेक वहा आपसे द्हों साथ का राई टान सय जी बिलकुल सोरभ यादाह जी बेल्कुल सही है याद भामनी सिंघ जी आपका भी आए सिवरत जी सोरभ यादाह जी दोनों का सही जोरा को अनीज जी आप為द कीजिए थोड़ा सा यह ओके सर तो बी हो जाएगा इसका राइट आंसर जी सुरी पंदरा परतिस जूड़ती गई थी थी थोड़ा सब्सक्राइब इसका राइट आंसर हो जाएगा जी बिल्कु तन्नु नवीर कुमार जी बिल्कु सी है पंदरा परतिस जट है थोड़ी सुरी मिश्टिक हो गया था चलिए कि उससर नमराट देखिए कि एक प्रूस एक स्त्री और एक लड़का मिलकर एक काम को तीन दिन में पूरा कर देते ह यदि एक प्रूस अकेला उसे छे दिन में कर सकता है एक लड़का अकेला ठारा दिन में पूरा कर सकता है तो एक स्त्री है वो अकेली कितने दिनों में काम पूरा कर देगी जी साथ नमर का पंदरा प्रतिसर था सी राइट आंसर था थोड़ा सा मिश्टेक हो गया तो कोई बात ने सी राइट वाने जी उसको चलिए आठ का बता दी इसरा आठ का कोई बताएगा एक पुरूस एक स्त्री औरे लड़का तीनों मिलकर शीकां को तीन दिन में कर देते हैं जी हज्ञा सिंग जी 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 बिलकूल सी है विचपाल शीवरा थोड़े साथ चैकिजिए कही ना कही थोड़ा सा मिश्टेक हो आप से सुनिया सिंग, जी बिल्कुल सीए, सुन्या जी विकरम जी आपका का भी सी इह? थुसार जी, कैसे ह सब दी, शाम गयलो जी रमेश मीना, थ्रोड़ा सच पिजे आप, परम जी तर बाइस पासी है? रश्वे मीना आपका का भी सीए? सुनिए लगमार जी सरी टाइम यह हमें साधी नौब जी होती है सर मनीज ठाकुर आपका भी सी है ओके सर इसका राइट आंसर है वो जाएगा जी विल्कुल ओके सर थोड़ा वो टाइम ले रहें कोई बात नहीं सर राम से बता दीजिए आप टाइम ही ले रहें कोई तो सही बता हो सर इसका राइट आंसर नहीं का जी सर राजा समार्ट जी जी राजा जी जी बिल्कुल सही है आपका ओके से तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा 21 दिन 20 इसका सही उतर है राजा जी आपने विल्कुल सही बता है चलिए नो नमर देखिए नहां से पीडियो जुरूर देदूँगा देखिए नो का राइट आंसर जी देव गुपता जी अब ओल दिये सार अब लिखिए आप क्या लिख रहे थे भी चलिए नो का राइट आंसर और कौन देखा सार जी बी विल्कुल बारा गंटे हो जाएगा चलिए दस नमर देखिए कि बारा पुरूष ये काम को बारा दिन में पूरा कर सकते हैं यदि छे पुरूष छे दिन के बाद काम छोड़कर चले जाते हैं तो काम पूरा करने में कितने दिन लगेगा बारा पुरूष है ये काम को बारा दिने पूरा कर सकते हैं उनमें चे छे पुरूष जो है वो छे दिन काम करते हैं और फिर चले जाते हैं जी दस का राइट आंसर सोनु कुमार जी जी सर और कौन बताएगा पपी सिंग जी आपका भी सही है सर चेतन जी जी विलकुल सही है शीवराद जी ओके सर तो दस का राइट आंसर है वो मारा आप बारा दिन हो जाएंगे बारा दिन लगेंगे जी बिलकुल सी राइट आंसर है चलिए क्यों सर नमर ग्यारा कोई बाद नहीं सर मैं तरान से कर लीजिए जी के थोड़ा तेज कर लेगे ग्यारा नमर है कि एक दुकानदार अपनी वस्तों के अंकित मुले पर 10% की छूट देखकर भी 20% लाव कमा लेता है जिस वस्तों का अंकित मुले 500 रुपे है तो है उसे कितने रुपे में खरीदी होगी ये बताना है जो अंकित मुल्य उस पर 10% की छूट देता है फिर भी 20% लाव कमा लेता है अंकित मुल्य देर का है 500 रुप है तो खृति कितने में थी ये बताना है 11 का राइट आंसर कौन बताएगा सर जोसी जी वेरी गुट जोसी जी बिलकुल सही है विकरम सिंग जी आपका भी सही है सर शिवराज योगी ओके सर खुशाल थोड़ा सा चाहे किजिए आप पपी सिंग जी जी से बिलकुल श्याम थोड़ा सब चेक कीजिए कहीना कई मिश्टेक हुआ है थोड़ा सब मैं अंदर लिस्टिंग जी जी सर सुनिय आपका भी सेए सर दिपे का आप भी चेक कीजिए रवींदर जी जी ओके दिपे कुमार ओके सर इसका राइट आंस रहा हो जाएगा तीन सो पीचेत्ट र जो कि एकस वाई जड है उसमें जो वाई पर समकौन है यदि एकस वाई है वो दो रूट शिक्स तता एकस जड माइनस वाई जड बरापर दो हो तो सेख एकस पलस टैन एकस कितना होगा इसके आप तहीए सर कौन देगा राइट आट आंस सर बारा का सही उतर जी एराम से कर लेजे कोई बात ने स्क्योशन को टाइम देते हैं आपको अच्छी से बारा का सही उत्तर सर कौन देगा बारा का राइट आंस सोनो विक्रम जी वेरी गुड दोनों का सही है और कौन देगा दीपिका गवतन दोनों चाहिए कीजिए शिवराज योगी जी कोई बात ने सर अमर राज आपका भी सही है रोहीत मनीज जी पुनम आप भी जाए कीजिए कहिना की मिश्टेक वहा है और कैसे इसका राइट आंसर है बारा का वह हो जाएगा रूट 6 यानि बी इमारा सही उत्तर है इसमें जी बी राइट आंसर हो जाएगा बारा का चले क्यूसर नमर तेरा एक वस्तू के क्रेम मुल है तिधा विक्रेम मुले का जो अनुपात है वो है आठ अनुपात लो तो उसका लाब परतिश्ट बताना है कि इस जी सा क्यूसर ने प्रटावड बता दीजिए जी बिल्कुल तेरा का राइट आंसर हो जाएगा जी बिल्कुल शी राइट आंसर हो जाएगा चले चौदा नमर कि एक गोले के अर्ध व्यास को दुगना कर देते हैं तो उसका आयतन कितना हो जाएगा एक गोले के अर्ध व्यास को अगर दुगना कर देंगे तो उसका आयतन में क्या परिवरतन होने वाला है वो बताना है चौदा का राइट आंसर अमरा थोड़ा सा जै कीजे थोड़ा सा कही ना कही रस्वीर जी जी बिल्कुल जै ये पपी सिंग जी जी बन्टी आपका भी सिया रहाश है जी बिल्कुल आठ गुना हो जाएगा जी बिल्कुल डीज का राइट आंसर है चलिए पंदरा नमर क्यूशन रेखिए यदि एक रेल गाड़ी एक खंबे को पार करने में 6 सेकंड लेती है तता उसकी लंबाई है वो है 120 मिटर तो रेल गाड़ी की चाल बतानिया वो भी किलो किलोमीटर परती गंटा में अना डूडी जी आपका भी सही आ रहा था राजा समाट आपका भी सही आया था अमर्राज जी कोई बात ने बढ़िया जी चलिए पंदरा का बता दीजी से बिल्कुल ही जी सक्यूशन है जो सी जी थोड़ा से चै की जी कही ना कही मिश्टेक भई आप से जी श्याम जी आपका भी सही है कुशाल आपका भी सही आ रहा है जी चेतन जी रस्विर जी रमेज छावडी जी सर मनी सुपाद या का भी सी है ओके सर इसका राइट आनसर है परम जीत गोतम एना डूडि भरत जी सर पंद्रा्स 버 हो जाएका बैसर हो जाएका जी बिलकल बी है उसी उत्तर है क्योश्र नमर सुलह देखि 있으니까 42 लीटर मिशन में दूद और पानी का अनुपात है वो है 5 अनुपात 2 यदि इस मिशन में 3 लीटर पानी ओर डाल जेते हैं तो नए मिशन में दूद और पानी का जो अनुपात होगा वो आपको बताने की क्या अनुपात होगा सोला का बता दीजिए सर्कौन देगा राइटांसा कुछा थोड़ा सचाय कीजिए उल्टा कर दीए आपने थोड़ा सचाय कीजिए इसको यादर के तीन लिटर पानी मिला रहे हैं और उन पास दूद और पानी का पूछा है दूद और पानी का थोड़ा सा पढ़िये रजवीर, बंटी, रशवीर जी जी बिलकुल चंदर कुमार जी ओके सथिसका राइटांस रैप हो जाएगा एक उनपाद दो हो जाएगा बहुत सारे स्टूडेंट ने एक किया है राइटांस रिसका तो थोड़ा सा आपने दो दोर पानी को लिखने में मिस्टे करती कि पहले क्या लिखना है जी, भी हो जाएगा, ओके सार चले क्यूसर नमर सत्रा देखी सत्रा है कि एक सकूटर तथा एक टीवी सेट की मूले का जो नपाद है वो है पांच नपाद यार इती सकूटर का मूले टीवी की सेट मूले से है वो छस्सो रुपए दीको तो टीवी का मूले कितना होगा कुशाल जी, कोई बात निसर चैक कर देंगे दुबारे सत्रा का बता दीजी सा लक्समान विष्वन राम शुरूप जी जी सबिर को सिया था डुट्टि जी मनिश ठकुर आपका भी सिया था त्ली 17 का राइट आंसर कौन देगा सा गौतम जी क्या करें, आवाज रुख-रुख के आ रही है सबी हो रुख-रुख के आ रही है आप कोई आ रही है पता दीजिए अगर सभी को रुक रुक किया या तो सर कुछ सोल्यों सुन करें जिमनीश जी चेतन रस्वीर जी आपका विसी है बैरोलाल जी जी सर चले 17 का राइट आंस रहा वो मारा हो जाएगा 24,000 रुपए बीराइट आ और सर जी बेलकुल ॉस्ली हो जाले है चले मुझे कोई एक चीज बता ये सलसे पहले दू- — तीन कोमेट आएं कि आवाज कट कर द नाréalि या जी बिलकुल सही आ उरिया क्यूश करने से पहले कोई और एक बहर मैसेज कर दी जीए स्यारी है ओके थैंक्यू रुमेशी चले क्यूसर नमर 18 देखी सर्थ कि किसे सम्दिवाज तुरिबुज के आतार पर खींचे गए लंब की उंचाई है वो है आठ सेमी तुरिबुज की प्रिमिती जो है वो है 32 सेमी तो तुरिबुज का छेतरपल बताना है मनिश जी रोई जी दन्यवाज सर्थ से यारी दन्यवाज सर्थ ओके थारा नमर का राइट आंसर बता दिए मैध के एक दो क्यूस नोर है फिर एडिके करेंगे हम अठारा का कौन देखा सर्थ राइट आंसर प्रामशुरूप नमीन प्रमजीत धनेवासर जी एमरा जी धनेवाद हो के सथ विकरम जी थोड़ा सा चैके जिए बहुत नजड़ी को आप थोड़ा सा कहीना के मिश्टेक वा governments आप भी मेंस से थोड़ा सा चैके जिए सथ करें आप तो ग्यारा वाले चेकर में नहीं हो नहीं नोबली यह बुताया जाता है कि एकर क्यूशन आंसर नहीं आ रहा हो ते श्टाप के क्यूशन में ग्यारा का भाग देखे देख लेना चीए जिसमें जा रहा हो वह यह आंसर हो जाएगा लेकिन आम ऐसा सही नहीं हो ता बगवती जी आपका भी से यह से ओके सर्स अठारा का राइटांस है वो मारा बी हो जाएगा साठ से में चलिए कुनिज नमर देखिए केक त्रिभूज ABC में बिंदू P Q और R करमस है भूजा AB BC C A का मद्दे बिंदु है त्रिभूज ABC का छेतरपल है वो है बीस वरगी काई तो त्रिभूज P Q R का छेतरपल बताना है सब विसराम जी जी सर बिल्कुल है था शुरेंदर जी कह रहे हैं कि बोरिंग है शुरेंदर भी सुनौई तो आप क्या सोच रहे हो साजी यहां पर चुटकले सुनौँ मैं आपको इंटरेंट करने के लिए क्या जब आपने जब लेशन ओपन किया तो अपर लिखा वह होगा ना क्यों सन्थ मूवी देखने आए थे जी सर गुनिज का राइटान से बताएए सर क्या होगा जी रश्वीर जी श्याम जी ओके सर बिल्कुश यह पांच वरग यह का हो जाएगा गुनिज का सी है वो सही उत्तर है मारा जी बिल्कुल चले बीस नमर मैंद के दो कि शुन है पांच इंच वाले वरग से एक इंच वाले कितने छोटे वरग है वो बन सकते हैं चेतन जी चंदरा पपी सिंग जी जी अंच डूड़ी आपका भी सही आया था विस्ट्राम जी चले दी कि बीश का बता दीजिये सर पांच इंच वाले वरग से अगर एक इंच वाले वरग अगर बनाएं तो कितने वरग बनेंगे नंदलाल जी आज कर देंगे सर्थ जी बिल्कुल कर देंगे आज ओके जी बिल्कुल सीय पत्चीस हो जाएगा जी डी हमारा सही उतर है चलिए मैज का लास्ट क्यूसन है साइट यदि दो वर्गों की चितर पल का अनुपात है वो है नो अनुपात एक तो उनके प्रमीतियों का अनुपात बताना कितना होगा जी सर्थ 21 का राइट आंसर जी बिल्कुल जी बिल्कुल सर्थ सी हो जाएगा तीन अनुपात ए सब का सी आ रहे है ओके सर्थ 22 नमर एक वर्गों का छेतर का छेतर पल है वो है 500 किलोमीटर है 12 किलोमीटर परते गंटे की चाल से एक गोड़े को उसके चार और दोड़ने में कितना समय लग जाएगा एक वर्गा का छेतर का छेतर पल दे रखा है 500 किलोमीटर है एक गोड़ा है जिसकी चाल है 12 किलोमीटर परती गंटा उसके चार ओर दोड़ाना है आपको वो दोड़ है कितने टाइमें पूरी कर लेगा कितने गंटे में 22 का राम सुरूप जी वेरी गुड सर अमरा राम जी जी के कब आएगी सर मसाने वाली है सर थोड़ी दुरी है दिर कुछ जी कल से ये सुईदा भी कर देंगा सर जी बिलकुल ओके सर तो 22 का हमारा सेयुतर है वो हो जाएगा आठ गंटा लगेगा जी बिलकुल सी आरे सर सी राइटांसर हो जाएगा मैद का लास्ट क्यूसन है लास्ट क्यूसन कर दीजे कि एक खेल के मैदान की लंबाई और चोड़ाई है वो लंबाई है 36 मीटर और चोड़ाई है 21 मीटर खेल के मैदान की सिमा रिखा के चारो और है वो तीन मीटर की दूरी का पोलो को लगाना है तो आउसक पोलों की संक्या है वह कितनी होगी यह बताना है मैदान के 4 ओर सिमा रेखा के 4 ओर लगाना है 3 मीटर की दूरी पर पोलो लगाने है कितने पोल लगेंगे यह बता दीजे 23 का लास्ट है मैध का लास्ट क्यूसन है राम सुरूप जी जी बिल्कुल मौनु सिंग जी नवीन कुमार ओके सब्सक्राइब तो तेज का मारा से उत्र है जी मनीश जी जी सर रस्वीर मिना जी राम जी ओके सर तो तेज का राइट डांस है वो और तीस हो जाएगा बी मारा से उत्र है चलिए मैध कंपलीट हुई अब जीके करते हैं पहले साइंस करेंगे और फिर जीके के क्यूशन करेंगे करेंगे कांट पर वो समय नगान के तो फट चलिए 24 का राइट आसर जी बिल्कुल मुक्त इलेक्ट्रोन की उपस्तिति के कार्म होता है यह राइट आसर हो जाएगा चलिए जो समय पजीश देखिए कि सोर से लोगों स्योंजित करने के लिए कौन सी धातु का उप्योग कर सोर प्रेनल बनाया जाता है पट्रीश का र जी सी सी राइट आसर है और 16 की कौन सी धातु है वो उसमा की कूचा लख है 26 का राइट आसर जी सब्यकुल शीशा और मर्कीज जो है उसमा की कूचा लख है सी हो जाएगा राइट आसर और 27 कैसे दरपन का नाम बताना है जिसमें पर्तिविम जो है वो सीधा, बड़ा और और आबासी बनता है। कौन से दर्पन में परतिभिम सीधा बनता है, बड़ा बनता है और आबासी बनता है। जी बिलकुल अवतल दर्पन में B हो जाएगा जी सर। क्यों समय ठाइस देखें कि धोने के सोडे की रूप में किसका उप्योग कि अजाता है। 28 का राइट आंसा। जी सर। जी बिलकुल सोडियम कार्वोनेट का B हो जाएगा इसका राइट आंसा। और 29 देखें कि पुनरूत भॉन की ऐसी समता कौन से जीव में पाई जाती है। 29 जी पर्मी जी गौतम जी शिवरादी जी बिल्कुल लिवर फ्लूग में सीज का सीवतर हो जाएगा। 30 नमर सही कि दूद के निसकाशन के लिए कौन सा हर्मोन है वह जिमेदार रहें। कि दूद के निश्कांसरम के लिए कौन सा हार्मोन जिमें दर होता है 30 का राइटांस है जी बिल्कुल जिसका टिक्का लगाने की बाते हैं जी ओक्सिटोसीन हार्मोन जी बिल्कुल 6 से ही उतर जाया इसका ओके है चले एक तीस नमर देखें कि अंत्यस तरावी तंतर का स्रोच एक कमांडर है वो किसको माना जाता है कि जी हो जाएगा इसका स्युट्र कूषच का यह विक्षचित बच्सों को जनम देता है जी 32 का, जी बिल्कुल कंगारू देता है, डी इसका सिवत्र हो जाएगा, और 32 देखिए, 33 देखिए, कि सोनार उपकरण में कौन सी तरंगों का प्रियोग किया जाता है, जी तेंदर जी आप बंद करके जाय किजिए सर, बाकी सभी को सही दिख रहा है, आप एक बंद करके द दोबारे शुरू कर लीजिए, 33 का बता दीजिए सर, सोनार उपकरण में कौन सी तरंगों का प्रियोग किया जाता है, जी बिल्कुल प्रासर तरंगे का किया जाता है, सी से उतर हो जाएगा इसका, और क्यूसर नमर 34 देखिए, किन में से कौन सा है, वो किटा हरी पादप ह किटा हरी पादप कौन सा है, 34 का, जी बिल्कुल ये सारे ही हैं, तो डी राइट अंसर हो जाएगा इसका, और 35 है कि हद देखा पेसमेकर किसे का जाता है, हरी देखा पेसमेकर किसको कहते हैं, 35 का सही उतर, जी बिल्कुल ऐसे नोड को कहते हैं, वो जाएगा इसका राइट और 36 नमर देखें कि पादप को कौन सा उत्तक यांत्रिक सहारा परदान करता है पादप को कौन सा उत्तक है वो यांत्रिक सहारा परदान करता है 36 का जी बिल्कुल जायलम करता है जी बिल्कुल सियारा आपका यह हो जाएगा और question number 37 है कि उतकों के धेन को क्या का जाता है उतकों के धेन की साका को क्या कहते हैं 37 का राइटांस है जी बिल्कुल Histology एस से यूतर हो जाएगा और 38 है कि कौन से जन्तु को चंपल जन्तु कहते है किस जन्तु को चंपल जन्तु के भी कह जाता है 38, रिट रंसर, जी बिल्कूल, पेरामी सीम को कहते हैं, डी हो जायगा इसका, ओ सबसे पहले किस देश में वा माना जाता है, 39, जी बिल्कूल, रिट कीट का पालन सबसे पहले चीड में माना जाता है, D हो जाएगा राइट आंसर इसका चले चालीस नमर कि पादपों की आर्थिक महत्व की दस्टी से अधेन की साका क्या कहलाती है चालीस जीसर बिल्कुल आर्थिक वनस्पति विज्ञान कहते है B हो जाएगा इसका राइट आंसर और 41 है कि प्रारम में रीड की कुल हडियों की संक्या है वो कितनी होती है प्रारम में रीड की कुल हडियों की संक्या 41 जीसर बिल्कुल 33 जी बिल्कुल सही है B हो जाएगा राइट आंसर और 42 हमारे के मनुस्य के सरी कि शिर में हडियों की संख्या कितनी होती है मनुश्य की सिर में कुल हडियों की संख्या कितनी होती है जी सर बिया लिए इसका राइट आसर ओकी जी बिलकुल टाउंटी नाइन डी से उतर हो जाएगा इसका और 43 है कि हर्द्य गति कम हो जाने पर इसे समान्य आवस्ता में ला करते हैं अभी हमने पेस्मेकर से संधीते क्यों से पड़ा था सिय इसका सही उत्र हो जाएगा ओके 44 देखे कि विटामिन एक कमी से होने वाला रोग कौन सा है विटामिन एक कमी से कौन सा रोग होता है 44 का स्यूतर जी बिल्कुल जनन सक्तिक का कम हो जाना होता है यह हो जाएगा इसका स्यूतर जी चलिए 45 आपको बताना है कि रकत दिम्बाणों का जीवनकाल है वो लबब कितना होता है रकत दिम्बाणों का जीवनकाल कितना होता है है 45 बिल्कुल 3 से 5 दिन के 20 का होता है उसका और 46 है स्रीर के भीतर रकतपरी भर्मन में लबग कितना समय लगता है नि-च्रीर के अंदर है वो रकत यह एकई कोन्सा होता है fel मार्वेम्स इंजायम्स कि पेपोटजीणों दोनों होते हैं कि टाऊवस का कि दी बीट Queensland आप इसका कि नीएर लिमें हारवे ने रकत परीश हिन्चन की कि खोज है वो कब की थी सबसे पहले तब यह याद रुखे कि रकत पुरी सेचन की खोज है वो किस के द्वारा की गी थी वीलिम हारवे के द्वारा कब की गी थी यह आपको बताना है 49 जी बिलकुल 1628 इस्यू में वी उजय का राइट आंसर चलिए 50 नमर क्यूसर कि एक स्वस इन एक मिनट में कित्नी बार दड़कता है परूण अवस्ता की बात कर रहे हैं कितनी बार दड़कता है मिनिट में 52 जी बिल्कुल डेट सो बार जी सर यह है इसका से उत्र हो जाएगा और त्रेपन देखिए कि हृद्दे से सरीर की वो रकत ले जाने वाली रकत वाहिनी जो है उसको किस नाम से हम जानते हैं जी सर रिद्य से जी त्रेपन का जी बिल्कुल दमनी गयते हैं भी हो जाएगा और चोपन है अब साइस हमारी खतम हो चुकिया है फट नरत्य में कितने वेक्ति होते हैं फट नरत्य जो होता है उसमें वेक्ति कितने होते हैं जी जोपन जी बिल्कुल बियालीस होते हैं फोटीटू सी हो जाएगा इसका और पिछपन का जी बिल्कुल गेर नरत्य पर जालोर कढ़ें नर्टे को नर्टे परसीद यहां कि एक इगर परसीद है तो जालोर का कौणो नर्टे परसीद है जही हमें जालोर 248 बहुता है यह बलुकुल ढूर नर्त है जलूर का पर्सीद यह हो जाएगा उर चित्यावन का है बागर्ड का हरनाई है यह लोक्त का हरनाई है यह हो जाएगा इच्छावन बिल्कुल भील जन नर्ती का सरवातिक महत्व है यह हो जाएगा इसमें समराराम जी सर्वन जी जी बिल्कुल सिया राता से चलिए 59 देखिए नेमन मैंसे कौन सा नर्ती है वो राजस्तान का नहीं है 59 जी कटकुतली भी है फंदी नर्ते भी है गरबाग उमर जी पंत पाणुवानी नहीं है डी हो जाएगा राइट आंसर और साट देखिए शेकावाटी चेतर का लोग पिर यह नर्ते बताना है शेकावाटी शाट जी बिलकुल इजी सा है कच्ची गोडी एक लहूर नर्ते भी है क्यों सनाया था लहूर नर्ते कौन से चेतर में है तो वह भी आदर के शेकावाटी चेतर में है चलिए भी इसका भी हो जाएगा एक सट नमर है कि निमन मैसे जो यूगल नर्ते भी कौन सा है जो नर्ते यूगल में किया जाता है जोड़े में किया जाता है एक सट का जी बिलकुल पणियारी नर्ते जी एक हो जाएगा राइटांसा और नर्ते कला के विकास में योगदान के लिए परसिद कौन है विकास की बात करें, विकास की योगदान में जिसन सरवाती ख्याती प्राबत की है, जी 62, यह बिल्गुल काल बे लिया, जी हो जाएगा, रास्तान में होली की दिनों में मेवाड में और बाड मेर में किस ने की धूम मचा रखी है, यानि कौन से नर्तिय है, थोड़ा सा मिस्प्रिंटिंग आपई, यानि कहने के मतलब होली की दिनों मेवाड में और बाड मेर चेतर में कौन सा नर्तिय है, वो सरव ज्यकाल के दोरान दिल्ली सिवालीक अस्तम अविलेक हे वो उतकर्ण करवाय गया था। किस के सासनकाल में वहा था 64 बिलकुल विगरा राजसतूत के सासनकाल में वहा था ये भी हो जाएगा। 65 है कि गुणी 120 के दसक में राजनितिक जागन के उद्देशे से किस ने ब्यावर से राजस्तान नामक अकबार का परकासन किया था सबसे पहले तो आप यह चीज या दो कि राजस्तान का जो परकासन हुआ था वो ब्यावर से हुआ था और गुणी 120 में हुआ था अब बता दीजे किसके दुवारा ये किया गया था ते बिलकुल रिसी दत्म महता ने किया था ये 65 का राइटांस रहे हो जाएगा चलिए 65 दो हो गए अच्छी बात है चलिए इस्तान जो अपनी मुरीदा सिलब के लिए विख्यात है वो कौन सा है मुरीदा सिलब के लिए जी बिलकुल मोले लागाओं में और च्छांसर देखिए कि 25 मार्च गुनी 14 को गटित श्योंकतर राजस्तान का मुख्यमंतरी किसको बनाया गया था 25 मार्च गुनी 14 को श्योंकतर राजस्तान का जबठन वा था उसमें मुख्यमंतरी कोन बनाया थे जी बिलकुल हीरा लाल सास्तरी को बनाया गया था चलिए शेक्ष भी दो हो गया यानि दो कि उसने एक्ष्टा हो जाएंगा अच्छी बात है 267 में नीमन मैंसे किस देवी का मनिर है अकवर ने जो विवा किया था वो सामर जिल के किनारी किया था यहां पर किस देवी का मंदिर है 67 जी बिल्कुल साकंब्री देवी का जी हो जाएगा सही होता और 68 देखे कि विश्वेज जनसंक्या दीविस 2015 की नीमन मैंसे कौन सी एक विश्वेज वस्तू है विश्वेज जनसंक्या दीविस 2015 की बात करें 68 बिल्कुल आपात काल में ऐ सुरक्षित जनसंक्या यानि कमजोर जनसंक्या यह हो जाएगा राइट आंसर इसका जी चलिए 69 देखे कि रंचोड भाई रेबारी के बारे में कौन सा कतन जो है वो सही नहीं है रंचोड भाई रेबारी के बारे में बात करें 69 का जी 69 का राइट आंसर जी बिल्कुल बाकी सारे से यह सी सी नहीं है वह भारती है सेना में सिपाई था यह सी नहीं है बाकी तो सारे से बिल्कुल सी है ओके सिक्ष्टेंस ही हो जाएगा राइट आंसा चलिए सत्तर नमर देखे कि किस देश में सिक्ष्ट दिवस को हरी गुरु का जाता है सिक्ष्ट दिवस को हरी गुरु है वो किस देश में कहते हैं जी बिलकुल मलेशिया में होता ये कारणामा दी हो जाएगा राइट आंसर और एकेतर देखें कि 2015 में चिकस्या के छेतर में योगदान के लिए राजस्तान से निमन मैसे किसे है वो पदमश्री से समानित किया गया था बिलकुल डॉक्टर राजे इस कोटेचा को भी हो जाएगा सही हुथ है जाले बहुतर नमर है कि तू यह इट मैज्टे के लेखे को ये पूस्तर का नाम है और इसके लेखे को बताने निया बहुतर का सही हुथ है और इसके लेकर जो है सरवादिक जर्चा में रहते हैं इतना जो बोलती है आप आंट से बता दोगे गोतम जी, शीवराद जी, मीना, असीना, रवी जी सर, बिलकुल, श्याम जी, संजे, सल्मान रुस्दी की पुष्ट गई भी हो जाएगा इसका सही होता और क्योसर नमर तेतर देखिए कि भारत के किस राचय में कूपोषण की शिकार बालकों का पर्तिस सेत है वो सर्वादिक है लोगसेवा दीवस किस दिन मनाया जाता है लोग शेवा दिवस कब मनाये जाता है चोतर का राइट आंसर जी बिलकुल एकी सप्रेल को जी सही आ रहा है अपना चलिए पेचेता देखिए भारत सरकार के मुद्रा योजना का उद्देश से बताना है आया वाक्यूसन है ये दो बार पेचेता का कौन देगा सा राइट आ जी बिलकुल छोटे व्यपार स्तापित करने है तू आसान वीतिय सहीत अपलवत कराना है वो मुद्रा योजना का मुख्य उद्देश था डी हो जाएगा इसका राइट आंसर जी चलिए 76 बुमी अधीकरण विद्देग लोग सबा में है कितने संसोदनों से पारित हुआ बुमी अधीकरण विद्देग 76 बिलकुल पूरे नो संसोदन किये गएते इसमें नो हो जाएगा चलिए 77 गिद्दर नर्त्य का समन्ध है वो किस चेतर से गिद्दर नर्त्य है वो कौन से चेतर में किया जाता है 77 सर जी शेकवाटी चेतर का परशिद है परश्तान के लोक नर्त्य है यह उनके परचलंग चेतर के समन्ध में नेमलन Cand's में से कौन सा युगम हैवो सही नहीं है कि जीद्द्द नर्त्य है वो शिकवाटी चेतर में होता है डोन नर्त्य है मारवाड में होता है तेंदर का बता दीजी से कौन सा गलत है? जी बिलकुल जी कि बम नर्ट है बिकानेर में नहीं होता, ये गलत है अगर नहीं नर्ट होता बिकानेर में चलिए, C है वो C उत्र हो जाएगा इसका 79 नहीं कि नर्ट है जो केवल पुरूसों की द्वारा किया जाता है 79 नहीं कौन सा नर्ट है जो केवल और केवल पुरूसों की द्वारा किया जाता है जी बिलकुल कच्ची घोड़ी नर्ट है और 80 है कि नीमल लिकित में से कौन सा मेव लोग नर्ते है जिसमें स्त्री वे पुरुस दोनों भाग लेते हैं सबसे पहले तो इस पर ध्यान दीजिए मेव लोग नर्ते के बारे मताना है जिसमें स्तिरियो प्रूस दोनों भाग लेते हैं जिस बेलकुल रन बाजा नर्थ यह D हो जाएगा ओके एटीवन देखिए कि तेरह तली नर्थ यह है वो किस लोग देउता को समर्पित है किस लोग देउता से समधीत है जिस बेलकुल राम देवजी से समधीत है भी हो जाएगा इसका और एटीटू है कि नीमन मैंसे कौन सा नर्थ है वो कालवेलियों का नहीं है कौन सा नर्थ से है जो कालवेलियों का नहीं है एटीटू बिलकुल चरी नर्थ नहीं है चरी नर्थ जो है गुजरों का है द्वारा किया जाता है किस जाती का है जी बिल्गुल गराशियों का नर्त है डी वो जाएगा इसका चलिए 84 देखें कि शेकावाटी शेतर का परसित नर्त है ये तो रिपीट हो गया है गीदर नर्त हम अभी करके आए है और 85 है कि मून या वास जो की अलवर में है खेरा बलो में GSI को किस के व्रीद बंढार मिले थे प्राचीन एक स्तल की खोड़ाई होई थी या मून डिया बास में जो के लवर में है प्राचीन व्रीद बंढार मिले थे GSI के द्वारा तो किस के मिले थे ये बताना 85 का सा जी बिलकुल तांबे के थे वो भी हो जाएगा और काफी चर्टा में भी राध है ऐटी सिक्स है कि केसरपुरा गाउं में हीरा मिलने की संभावना व्यक्त की गी है ये गाउं जो है वो राजस्तान के कौन से जीली में है केसरपुरा जी परताफगड बास्वाड़ा उध्यपुर जी ओके सर केसरपुरा जी परताफगड ओके ऐटी सेवन देखे कि ए लोखनीज की दस्टी से राजस्तान का भारत में परतम स्तान है लोखनीज की दस्टी से राज्य का स्तान कौन सा है एटी सेवन जी बिलकुल चोता हो जाएगा बी राइटांस है और एटी एट है कि परदान खरीजों के लिए नियमों और रोयल्टी का निधारन है वो किसके द्वारा किया जाता है परदान खरीजों के लिए नियम कौन मनाता है सेटी एट ये बिलकुल के अंदर सरकार की द्वाज़ा हो था ये कारणामा सी हो जाएगा और एटी नाइन है कि कर्चर्डमोती का उत्पादन है वो राज्य की किस जीले में होता है जी बिल्कुल बांसवडा में होता है यह हो जाएगा और नबर नमर देखिए कि वसुराइशीना खान है वो किस जिल्ले में है और किस लिए परसीद है वसुराइशीना जी बिल्कुल जेपूर में है और चीनी मीटी के लिए परसीद है डी हो जाएगा चलिए और 91 देखिए कि जिप्सम खनीज के दो अन्य नाम कौन कौन से हैं जिप्सम को और किस नाम से जाना जाता है 91 जी बिलकुल हर्सोट कहा जाता है और शेले नाइट भी कहा जाता है यह हो जाएगा और 92 देखिए कि राज्य में साथ रंगों का मार्बल है वो किस छेतर में मिलता है साथ रंग का मार्बल कहा मिलता है 92 जी बिलकुल खादरा गाउं में मिलता है और यह खादरा गाउं जो है यह पाली में है और 93 एक राधस्तान में स्थानिय बासा में सेटा है वो किसको कहते ह स्थानिय वासा में सेटा किसको कहते हैं सर जी बिल्कुल कोबार्ट को कहा जाता है और 94 है कि पाली का नाना कराबचेतर जो है वो किसके लिए परसिद है नाना कराबचेतर जी बिल्कुल टंगस्टन के लिए और 95 है कि उदेफोस जो है वो क्या है उदेफोस क्या है सर 95 जी बिल्कुल ट्रोग फोस्टन की गतिया सिरनी जो खेतों में सीदे उरक का काम करती है उसको उदेफोस के नाम से जाना जाता है तो डी हो जाएगा यहां पर राइट आंस हमारा चलिए 96 जसल मेर के किस छेतर में सिमेंट सिरनी और एस एम एस सिरनी के चुना पसर के बंडार है वो परमानित किये जा चुके हैं जी 96 जी बिलकुल सानु छेतर में और सानु छेतर जो है किस छेतर में जसल मेर में सिरनी हो जाएगा इसका राइट आंसर और 97 है कि वैखनीच कौन सा है जिसका खनन और विपनन कारिया है वो राजस्तान राज्य खनीच विकास निगम लिमिटेट द्वारा नहीं किया जात है और जितने भी खनीच अलबग सब्भी का है वो राजस्तान राज्य खनीच विकास निगम लिमिटेट करता है लेकिन कौन सा खनीच है जिसका खनन है वो नहीं करता यह 97 जी बिलकुल खनीच लुआ का नहीं करता है तो यहां पर राइट आंसर है वो जाएगा सी चले 98 र कितना सिंपल सा क्यूसन है सरांधी क्या है अब यह मत कर देना कि ओप्सन नहीं कला तर सरांधी तो कुछ और होती है चले 99 जी बिलकुल जैपूर जिले की सबसे बढ़ाया खनन शेतर का नाम है आंदी तो डी हो जाएगा यहां पर राइट आंसर है चले लास्ट क्यूसन कर अजबाना जी सो का राइट आंसर बता दीजी सार रविय अगरवाल और कौन देगा लक्ष्मी जी लक्ष्मी जी मीना जी बिलकुल इसका बेराइट हो जाएगा डी हमारा से उतर है ओके गाइज तो यह थे आज के सो क्यूसर टीज का राइट आंसर है और पीडियम कहां से लेनी है यह सिक्रीन पर चल रहा है आप देख सकते हो कि टेलेग्राम से लेनी है ठीक है सर और इसके लवा काफी टाइम बाद यानि 10 से 15 दिन हो गए हम रोजाना कोशिज करते थी कि लाइव हो जाए तो बड़ी मुश्किल से आज हुआ है तो आज तो सपेशली सभी से रिक्वेस्ट है कि लाइक कर देना और शेयर कर देना सर बहुत मुश्किल से हुआ है काफी महनत की है और हमेसा आज से जब तक कर LDC के एक्जाम नहीं होता रोजाना है वो साड़ी नोटिपिकेशन नहीं भी आता है तो भी आप लोगों को रेडी रहना है ओके गैस थैंक यू गूड़नाइट